Hello friends, Durga Art Shala में आपका स्वागत है। ये देखिए फ्रेंड्स, आज मैं एक ये ladies cardigan बनाकर लेकर आई हूँ। हाफ बाजू का हमने ये बनाया है, एक कलर से हमने अपना ये cardigan बनाया है और इसमें मैंने देखिए नीचे अलग पैटर्न डाला है, ऊपर से हमने इसमें अलग पैटर्न बनाया है और इसमें तीन बटन ही मैंने लगाए हैं। आप चाहो तो इसमें नीचे से ही बटन होल बनाना, तो यहाँ तक के पूरे आप इसमें बटन लगा सकते हैं। और इसकी जो मैंने लंबाई बनाई है फ्रेंड्स, देखिए तेईस इंच हमारी इसकी लंबाई बनी है, ट्वेंटी थ्री इंच। और इसकी जो चौड़ाई है वो हमारी, तो फ्रेंड्स इसकी जो चौड़ाई है हमारी स्ट्रेचेबल हमारी इसकी देखिए ये चौड़ाई है। तो तैयार तो इसकी चौड़ाई देखिए हमारी यहाँ से चौदह इंच के करीब हमारी इसकी तैयार चौड़ाई है, लेकिन हमारा ये स्ट्रेचेबल बना है क्योंकि हमने इसमें जो ये पैटर्न बनाया है ऊपर, या हमने एक सीधा फंदा और एक उल्टे फंदे का पैटर्न बनाया है, इसलिए हमारा ये स्ट्रेचेबल बना है। तो फ्रेंड्स हमने इसके देखिए जो ये मोढे बनाए हैं हमने, इसके मोढे हमने साथ की साथ ही बनाए हैं, अलग से कटाई करने के बाद हमने मोढे नहीं बनाए हैं। जब हमने इसकी कटाई की तो साथ ही साथ हम इसके मोढे बनाते हुए गए हैं। तो इसका गला भी हमने साथ के साथ ही बनाया है, ज्वाइन करने के बाद इसका हमने साथ ही यहाँ से ज्वाइन करते हुए एक एक फंदा उठाते हुए इसका गला बनाया है। तो आइए फ्रेंड्स हम इसे स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स इसका सबसे पहले हम अपना ये बैक पीस यहाँ से बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसका सबसे पहले ये बैक पीस बनाएंगे। बैक पीस बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने इसमें ये वन हंड्रेड टेन फंदे डाले हैं। तो फ्रेंड्स अब हम इसमें अपना पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो हमने इसमें ये वन हंड्रेड टेन फंदे डाले हैं। तो इसमें सबसे पहले फ्रेंड्स हम अपनी पूरी सिलाई सीधी बनाते हुए निकालेंगे। हर एक फंदे को हम सीधा सीधा ही बुनेंगे। तो देखिए इस तरीके से पूरी सिलाई को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये सिलाई हमने पूरी अपनी सीधी बना ली है। अब हम इसकी उल्टी साइड है। तो फ्रेंड्स अब हम उल्टी साइड है, उल्टी साइड से भी एक सिलाई हम अपनी ये पूरी सीधी ही बनाएंगे। देखिए इस तरीके से पूरी सिलाई को सीधा सीधा बनाते हुए ये सिलाई भी हम अपनी कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अपनी ये उल्टी तरफ की सिलाई भी पूरी सीधी सीधी निकाल के कंप्लीट की है।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये सिलाई निकालने के बाद हम सीधी साइड है। अब हम इसमें अपना पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने इसमें ये 110 फंदे लिए हैं, हमने पैटर्न के हिसाब से इसमें ये फंदे लिए हैं। तो इसमें हमने 17 के मल्टीपल फंदे लिए हैं, फोर प्लस फोर फंदे प्लस फोर फंदे हमने ऐसे लिए हैं। तो फोर फंदे, दो दो फंदे हमारे दोनों साइड एक्स्ट्रा हैं और फोर फंदे हमने पैटर्न के हिसाब से इसमें एक्स्ट्रा लिए हैं। तो इसमें टोटल हमारे 110 फंदे हमने इसमें लिए हैं। तो इसमें हमने स्टार्टिंग में दो फंदे सीधे किए, फिर चार फंदे, यहाँ से हमारा ये पैटर्न स्टार्ट होएगा। तो इसमें सबसे पहले देखिए हम स्टार्टिंग में दो फंदे अपने सीधे बनाएंगे, एक दो, दो फंदे सीधे बनाए, धागा आगे करेंगे। इसके बाद चार फंदे हम इसमें उल्टे बनाएंगे, एक दो तीन और एक ये चार, चार फंदे हमने उल्टे बनाए। इसके बाद तेरह फंदों पर अब हम अपना पैटर्न बनाएंगे। तो यहीं से हम धागा पीछे करेंगे, एक धागा इस तरीके से हम सिलाई पर लपेट लेंगे और यहाँ से जो हमारा तेरह फंदों पर पैटर्न है उसमें से पहले फंदे को हम इस तरीके से यहाँ पर पलट लेंगे। तो हमने एक फंदा यहाँ पर पलट लिया। अब हम यहाँ पर दो फंदे लेंगे, एक पलटा हुआ और एक इससे पीछे वाला। दो फंदों को पीछे की साइड से हम एक कर देंगे। तो पहले तो हमने यहाँ पर एक ये जाली बनाई, उसके बाद दो फंदों का एक किया। इसके बाद धागा आगे करेंगे और चार फंदे हम दोबारा से यहाँ पर पैटर्न के तेरह फंदों में से चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन चार। तेरह फंदों में से हमने दो फंदों को एक किया, चार फंदे उल्टे बनाए। इसके बाद धागा पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, फिर दोबारा से धागा आगे करेंगे, चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन और एक ये चार, चार फंदे हमने बुने। इसके बाद धागा पीछे करेंगे, इधर से फिर से हम दो फंदों का एक करेंगे। तो इधर की साइड से हम एक और एक ये फंदा लेंगे, इस तरीके से हम दो फंदे लेंगे, तो इस तरीके से, और दो फंदों का एक कर देंगे। उसके बाद हम दोबारा से यहाँ पर धागा आगे करेंगे। तो देखिए हमारे ये दो फंदे ये थे हमारे, एक जाली से बढ़ाया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, और एक फंदा हमारा दोबारा से यहाँ पर जाली से बढ़ जाएगा। तो हमारे तेरह फंदे टोटल हो गए हैं। इसके बाद दोबारा से हम जो हमारे ये चार फंदे हैं यहाँ पर, चार फंदे हम उल्टे बनाएंगे, एक दो तीन और एक ये चार। तो हमारे देखिए तेरह फंदे हमारे ये हैं और चार फंदे हमने स्टार्टिंग में यहाँ पर अपने उल्टे बनाए थे। तो ये हमारा यहाँ तक का ये सत्रह फंदों का पैटर्न है। स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह और एक ये सत्रह, सत्रह फंदों पर हमारा ये पैटर्न है। चार चार फंदे हमारे बीच के गैप के हैं। तो हमने ये चार फंदे लिए। अब यहाँ से दोबारा से हमारा पैटर्न स्टार्ट हो गया है तो सत्रह फंदों पर दोबारा से हम अपना ये पैटर्न डालेंगे। चार फंदे उल्टे बनाए, इसके बाद हम धागा पीछे करेंगे, एक फंदा ऐसे सिलाई पर लपेट लेंगे, दोबारा से एक फंदा पलट लेंगे पहला फंदा, और फिर से दो फंदों का एक करेंगे। दो फंदों का एक किया, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और एक ये चार। चार फंदे बुने, धागा पीछे, फिर से एक फंदा सीधा, धागा आगे, फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे बुने, धागा पीछे करेंगे, फिर से हम एक फंदा और एक फंदा ये लेंगे, दो फंदों को हम इस तरीके से आगे की साइड से दो फंदों का एक कर देंगे। दोबारा से हम धागा लपेटेंगे और हमारी यहाँ पर जो फंदा हमने यहाँ पर घटाया ये हमारा जाली से यहाँ पर बढ़ जाएगा। तो देखिए दोबारा से फिर हमने सत्रह फंदों पर अपना पैटर्न बनाया। इधर का वाला ये फंदा छोड़ के चार फंदे जो उल्टे हैं यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह और एक ये जाली से जो बनेगा सत्रह। इसी तरीके से सत्रह फंदों पर हम अपना ये पैटर्न पूरी सिलाई में डालेंगे। दोबारा से देखिए हम चार फंदे, हमने चार फंदे बनाए, तेरह फंदे बनाए, अब दोबारा से चार फंदे बनाएंगे उल्टे। ये हमने जाली वाला फंदा बना लिया अपना इधर सत्रह फंदों का, और यहाँ से फिर से एक, दो, तीन और चार, चार फंदे बुने। फिर से हम तेरह फंदों पर अपना पैटर्न बनाएंगे। देखिए धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सिलाई पर लपेट लेंगे और पहले फंदे को पलटेंगे, दो फंदे लेंगे, दो फंदों का एक और एक जाली से बनाया, जो यहाँ पर फंदा घटाया वो हमारा जाली से बन गया है। दोबारा धागा आगे करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे बनाए, धागा पीछे किया, एक फंदा सीधा, फिर से धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और एक ये चार, चार फंदे उल्टे बनाए, धागा पीछे, दो फंदों का एक करेंगे, थोड़ा सा लूज करते हुए दो फंदों को ऐसे लेंगे आगे की साइड से और दो फंदों का एक कर देंगे। दोबारा से हम यहाँ पर धागा आगे लाकर एक फंदा अपना ऐसे लपेट लेंगे। तो देखिए दोबारा से हमारा ये सत्रह फंदों पर पैटर्न हो गया है। अब दोबारा से हम यही पैटर्न अपना रिपीट करेंगे। जाली का फंदा बनाया तो इससे आगे चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और एक ये चार, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सिलाई पर लपेट लेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर हम दोबारा से इस फंदे को पलटेंगे, दो फंदों का एक, फिर से धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और एक ये चार, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और एक ये चार, धागा पीछे, दो फंदों का एक।
दो फंदों का एक किया, फिर से हम धागा आगे करेंगे, एक धागा ऐसे लपेट लेंगे। सत्रह फंदों पर हमारा दोबारा से ये पैटर्न डल गया है। फिर से हम चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और एक ये चार। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा ऐसे लपेट लेंगे। पहले फंदे को हम तेरह फंदों में से पहले फंदे को पलटेंगे, दो फंदों का एक, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, चार फंदे उल्टे, फिर से धागा पीछे, दो फंदों का एक, दो फंदों का एक किया, धागा आगे, एक फंदा लपेटेंगे। तेरह हमारे सत्रह फंदों पर पैटर्न डल गया। फिर से दोबारा से यही पैटर्न बनाएंगे, चार फंदे उल्टे, दो, तीन, चार, धागा पीछे, एक फंदा लपेटेंगे, फंदा पलटेंगे और दो फंदों का एक करेंगे, धागा आगे, एक, दो, तीन और एक ये चार, चार फंदे हमने उल्टे बनाए। फिर से हम धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, दो, तीन और एक ये चार, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदों का एक, दो फंदों का एक किया। अब देखिए दोबारा से धागा आगे करेंगे, एक फंदा लपेटेंगे। तो देखिए हमारे सत्रह के मल्टीपल फंदे जो हमने लिए थे हमारा उसमें पैटर्न डल चुका है। प्लस हमने एट फंदे लिए हैं, चार ये, चार ये, चार फंदे यहाँ पर हमारे उल्टे हैं पैटर्न के हिसाब से, और चार फंदे हमारे एक्स्ट्रा, दो फंदे लास्ट में सीधे और दो फंदे स्टार्टिंग में सीधे। तो टोटल हमने इसमें आठ फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं। तो अब हम इसमें चार फंदे उल्टे बनाएंगे, दो, तीन, चार, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे लास्ट के सीधे। तो फ्रेंड्स ये पैटर्न हमने अपना इसी तरीके से रिपीट करते हुए पूरी सिलाई में डाल लिया है। अब हम इसकी उल्टी तरफ है। तो फ्रेंड्स अब हम इसकी उल्टी साइड है। उल्टी साइड से जो फंदे हमने इधर से दो फंदे अपने सीधे बनाए हैं लास्ट के, इनको हम उल्टी साइड से उल्टा बनाएंगे, एक और एक ये दो। तो देखिए इधर से हमने ये सीधे बनाए थे, उल्टी साइड से उल्टे बनाए, धागा पीछे करेंगे। अब जो चार फंदे हमने सीधी साइड से उल्टे बनाए हैं इनको हम इधर से सीधा बनाएंगे, एक, दो, तीन और एक ये चार। तो देखिए चार फंदे हमने सीधे बनाए, सीधी साइड से उल्टे बनाए थे और उल्टी साइड से सीधे। धागा आगे करेंगे। अब बीच के जो हमारे पैटर्न के तेरह फंदे हैं उन्हें हम उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और एक ये तेरह। तेरह फंदे हमने उल्टे बुने, धागा पीछे। तो जो हमने चार फंदे इधर से उल्टे बनाए, इनको दोबारा से सीधा बनाएँगे उल्टी साइड से। एक, दो, तीन, चार। तो उल्टी साइड से फ्रेंड्स हम ऐसे बनाएँगे, चार फंदे सीधे, तेरह फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, ऐसे बनाते हुए पूरी सिलाई निकाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये सिलाई हमने अपनी पूरी कंप्लीट कर ली है। लास्ट के दो फंदे हमने उल्टे बनाए हैं, जो हमने इधर से सीधे बनाए थे। तो इस सिलाई के बाद अब हम इसकी सीधी साइड है। तो फ्रेंड्स अब हम इसकी सीधी साइड है। सीधी साइड से फिर से पहले हम स्टार्टिंग के दो फंदे अपने सीधे बनाएँगे, एक और एक ये दो। धागा आगे करेंगे, चार फंदे जो हमारे बीच के हैं इनको हम उल्टा बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार। स्टार्टिंग के दो फंदे और चार फंदे हम हर सिलाई में सीधी साइड से ये सीधे बनाएँगे और ये चार फंदे उल्टे बनाएँगे। उल्टी साइड से इन्हें सीधा बनाएँगे और इन्हें उल्टा बनाएँगे। अब देखिए हम पैटर्न पर हैं, धागा पीछे करेंगे। जो फंदा हमने जाली से बनाया था इसे हम सीधा बुन लेंगे, धागा आगे करेंगे, दोबारा से जाली डालेंगे और जो हमारा देखिए ये गटाई वाला फंदा है जो हमने दो फंदों का एक किया था, इस फंदे को दोबारा से पलट लेंगे। ऐसे हम एक जाली बनाएँगे और दो फंदों का एक करेंगे। दो फंदे लिए, दो फंदों को पीछे की साइड से एक और एक ये जाली। दोबारा से धागा आगे करेंगे। अब यहाँ पर हमारे चार फंदे थे उल्टे, अब हमारे यहाँ पर तीन हैं, तो तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन। एक फंदा हमारा यहाँ पर घट गया है। धागा पीछे करेंगे, बीच वाला जो हमारा एक सीधा फंदा है इसे हम सीधा ही बुनेंगे, धागा आगे करेंगे। देखिए इधर चार फंदे हैं, चार में से पहले हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो और एक, तीन। तीन फंदे बुने, धागा पीछे। अब एक फंदा हमारा उल्टा और एक फंदा ये जो हमारा गटाई का है, दोनों फंदों को इस तरीके से लेंगे, दो फंदों का एक कर देंगे। अब ये हमारा जाली वाला फंदा है, यहाँ पर हम जाली डालेंगे तो उसके लिए धागा हम आगे लेकर आएँगे, इस फंदे को सीधा बुनेंगे और ऐसे एक जाली डाल देंगे। तो ये देखिए हमारी जाली डल गई और एक फंदा हमने सीधा बुना। धागा आगे करेंगे, चार फंदे बीच के हम उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन और एक ये चार। तो जैसे हमने अपना पैटर्न ये यहाँ से यहाँ तक का डाला है उसी तरीके से बनाएँगे, धागा पीछे करेंगे। तो देखिए दोबारा से ये सीधा फंदा हम बुन लेंगे जाली वाला, धागा आगे करेंगे, इस फंदे को पलट लेंगे दो फंदों का एक और एक जाली। तो देखिए एक जाली बनाई हमने, दो फंदों का एक किया, दोबारा से धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा पीछे, बीच वाला फंदा सीधा, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो और एक ये तीन। फिर से धागा पीछे, इधर से भी हम दो फंदों का एक, एक उल्टा फंदा और एक ये जो हमारा गटाई वाला है, दो फंदों को ऐसे लेंगे, दो फंदों का एक किया गया, धागा आगे करेंगे, ये हमारा जाली वाला फंदा और एक जाली यहाँ पर बन जाएगी, इस फंदे को सीधा बुनेंगे और एक जाली डालेंगे। दोबारा से हमारे चार फंदे उल्टे। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से जैसे हमने अपनी ये दो डिब्बी का पैटर्न बनाया है, पूरी सिलाई का पैटर्न ऐसे बनाते हुए ये सिलाई कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स अपना पैटर्न रिपीट करते हुए हमने पूरी सिलाई अपनी बना ली है। अब हम इसकी उल्टी तरफ है। तो फ्रेंड्स हम उल्टी साइड है, उल्टी साइड से फिर से हम अपनी सिलाई निकाल लेंगे। दो फंदे स्टार्टिंग के उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, सीधे, धागा आगे, तेरह फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह और एक ये तेरह, धागा पीछे, फिर से देखिए चार फंदे सीधे। तो इसी तरीके से चार सीधे तेरह उल्टे फंदे बनाते हुए ये सिलाई भी हम अपनी कंप्लीट करेंगे। ये सिलाई फ्रेंड्स हमने अपनी बना ली है। अब हम इसकी सीधी तरफ है। तो फ्रेंड्स अब हम सीधी साइड है, सीधी साइड से फिर से हम पहले अपने दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन और एक ये चार, चार फंदे उल्टे बनाए, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ पर हमारे दो फंदे सीधे बनेंगे, एक दो। जो फंदा हमारा यहाँ कटता है यहाँ हम जाली से उसे बढ़ा लेते हैं, तो धागा आगे करेंगे। फिर से हम देखिए हमारा ये गटाई वाला फंदा है, इस फंदे को पलटेंगे, दो फंदे लेंगे और इधर से एक जाली और दो फंदों का एक धागा आगे। अब यहाँ पर हमारे दो फंदे बचे हैं, एक दो, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, बीच का फंदा हमारा सीधा, धागा आगे, फिर से इधर से दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए ये हमारा गटाई वाला फंदा है, ये हमारा उल्टा फंदा है, दोनों फंदों को ऐसे लेंगे, दो फंदों का एक, धागा आगे, एक जाली डालेंगे और दो फंदे सीधे, एक और एक ये दो, ये हमने जाली डाली, दो फंदे सीधे बनाए, धागा आगे करेंगे, फिर से चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। तो जैसे फ्रेंड्स हमने अपने इस डिब्बी में ये पैटर्न बनाया, ऐसे ही पैटर्न बनाते हुए पूरी सिलाई निकाल लेंगे। तो ये फ्रेंड्स हमने पूरी सिलाई अपने निकाल लिया पैटर्न डालते हुए। अब हम इसकी उल्टी साइड है।
तो फ्रेंड्स अब हम इसकी उल्टी साइड है, उल्टी साइड से फिर से पहले हम अपने दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, चार फंदे सीधे बनाने के बाद तेरह फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह। फिर से चार फंदे सीधे, चार सीधे तेरह उल्टे बनाते हुए पूरी सिलाई निकाल लेंगे। तो ये सिलाई फ्रेंड्स हमने अपनी निकाल ली है। अब हम इसकी सीधी तरफ हैं। तो फ्रेंड्स अब हम दोबारा से सीधी साइड है। देखिए हमारा पैटर्न भी दिखने लग गया अब। तो अब हम इसमें दो फंदे अपने सीधे बनाएंगे, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, धागा पीछे। अब यहाँ पर हमारे तीन फंदे सीधे हो गए हैं तो इन्हें हम सीधा बुनेंगे, एक दो और एक ये तीन, तीन फंदे सीधे हो गए। धागा आगे करेंगे, इस वाले फंदे को पलट लेंगे, दो फंदे पीछे की साइड से और एक जाली डालेंगे और दो फंदों का एक करेंगे। धागा आगे, एक फंदा उल्टा बचा है, इसे हम उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, बीच वाले फंदे को सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा उल्टा और एक फंदा देखिए हमारा ये गटाई वाला, दो फंदों को ऐसे लेंगे आगे की साइड से और दो फंदों का एक, धागा आगे करेंगे, एक जाली और तीन फंदे सीधे। ये जाली डाली, एक फंदा सीधा, दो फंदे सीधे, तीन फंदे सीधे। दोबारा से धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। तो जैसे हमने अपना ये पैटर्न बनाया इसी तरीके से पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। धागा पीछे, तीन फंदे, एक दो तीन सीधे बनाए, धागा आगे, इस वाले फंदे को पलट लेंगे, दो फंदे का एक करेंगे और एक जाली, एक फंदा से उल्टा बचा है इसे उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे, बीच वाला फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा और उल्टा बुनेंगे इधर की साइड से, धागा पीछे, दो फंदों का एक, धागा आगे, एक जाली बनाएंगे और तीन फंदे सीधे। ये हमने जाली बनाई, एक फंदा सीधा, दो फंदे सीधे, तीन फंदे सीधे। तो इसी तरीके से पूरी सिलाई में अपना ये पैटर्न हम रिपीट करेंगे। तो फ्रेंड्स ये सिलाई हमने पैटर्न रिपीट करते हुए निकाल ली है। अब हम इसकी उल्टी साइड है।
तो फ्रेंड्स उल्टी साइड से हम दो फंदे पहले उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, धागा आगे, तेरह फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह और तेरह। तो इसी तरीके से चार सीधे तेरह उल्टे फंदे बनाते हुए ये सिलाई कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स ये सिलाई हमने अपने कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसकी सीधी साइड है, तो हम सीधी साइड है, सीधी साइड से पहले हम अपने दो फंदे सीधे बनाएंगे, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, धागा पीछे करेंगे। इधर से अब हमारे चार फंदे हो गए, एक दो तीन और एक ये चार, चार फंदे सीधे बनाए, धागा आगे, इस वाले फंदे को पलट लेंगे, दो फंदों का एक और एक जाली, ये जाली डाली और दो फंदों का एक किया। अब एक फंदा हमारा बीच वाला है, इसे हम सीधा ही बुन लेंगे। इधर से भी हमारा एक फंदा उल्टा और एक फंदा ये हमारा गटाई वाला है, दोनों फंदों को ऐसे लेंगे, दो फंदों का एक, धागा आगे, एक जाली और चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे बनाए, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। फिर से हम दोबारा से अपनी यही डिब्बी रिपीट करेंगे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, धागा आगे, एक फंदा जाली बनाएंगे और इस वाले फंदे को पलट लेंगे, दो फंदों का एक और एक जाली, बीच वाले फंदे को सीधा, फिर से दो फंदों का एक, धागा आगे, एक जाली और चार फंदे सीधे, एक दो तीन और एक ये चार। तो जैसे हमने अपनी दोनों डिब्बी में पैटर्न बनाया इसी तरीके से पूरी सिलाई को बनाएंगे। तो ये सिलाई फ्रेंड्स हमने अपने बना लिया है। अब हम इसकी उल्टी तरफ हैं। तो फ्रेंड्स हम उल्टी तरफ हैं, उल्टी तरफ से पहले दो फंदे अपने उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, धागा आगे, तेरह फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, चार फंदे सीधे, चार सीधे तेरह उल्टे बनाते हुए पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। ये सिलाई हमने बना ली है। अब हम इसकी सीधी तरफ है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसकी सीधी तरफ हैं। सीधी तरफ से सबसे पहले हम अपने दो फंदे सीधे ही बनाएंगे। एक, दो, दो फंदे सीधे बनाए, धागा आगे करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे बनाए, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ से हम अपने छः फंदे, जो हमारी ये तेरहवीं सिलाई है, तेरहवीं सिलाई में हम छः फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे तो हमने जो जाली से बनाए हैं, एक एक फंदा बनाते हुए पांच फंदे हमारे ये हैं। एक फंदा हम इसमें से लेंगे, जो हमारे ये तीन सीधे फंदे हैं बीच वाली डिब्बी के, एक फंदा इसमें से ले लेंगे। तो हमारे यहाँ पर ये छह फंदे सीधे हो गए हैं। अब जो हमारा ये बीच वाला फंदा है, इस फंदे पर हम एक बबल्स बनाएंगे। तो एक फंदे में से हम यहाँ पर सात फंदे बनाएंगे। एक धागा आगे करेंगे, एक फंदा ऐसे बनेगा हमारा और एक हम सीधा बुनेंगे, तीन फंदे बन गए। दोबारा से फिर ऐसे ही एक और एक फंदा ये, तो पांच फंदे बन गए। एक बार और हम ऐसे ही एक जाली और एक फंदा सीधा, तो यहाँ पर हमारे ये सात फंदे बन गए हैं। यहीं से हम सिलाई को वापसी मोड़ेंगे। अब इन सात फंदों को हम यहाँ से उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक ये सात, सात फंदे हमने उल्टे बुने। दोबारा से यहीं से हम सिलाई को वापसी करेंगे। ये सिलाई हमने वापसी की। अब इन सात फंदों को हम बिना बुने अपनी इस सिलाई पर इन सात फंदों को हम उतार लेंगे। तो देखिए यहाँ से धागा हमारा पीछे की साइड है, इन फंदों को हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक ये सात, सात फंदे उतारे। धागा पीछे की साइड से हम ऐसे सिलाई पर आगे की साइड लेकर आएंगे और इस धागे के ऊपर से हम अपने ये सात फंदे उतार देंगे। देखिए ये हमारा धागा है, इसके ऊपर से सात फंदे उतारेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक ये सात, सात फंदे हमने उतारे एक फंदे पे से। तो ये हमारा यहाँ पर बबल्स बन गया है। अब इससे आगे हम दोबारा से फिर छः फंदे सीधे बुनेंगे। एक, देखिए एक फंदा हमारा ये वाला है और पांच फंदे आगे से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे हमने सीधे बुने। इससे आगे दोबारा से धागा आगे करेंगे, बीच वाले जो हमारे फंदे हैं इन्हें हम उल्टा बुनेंगे चार फंदों को, एक, दो, तीन और एक ये चार, चार फंदे हमने उल्टे बुने। तो जैसे हमने अपना यहाँ से यहाँ तक का ये पैटर्न बनाया है, इसी तरह से रिपीट करेंगे। तो देखिए दोबारा से हम यहाँ पर धागा पीछे करेंगे, छः फंदे पहले हम सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक ये छः छः फंदे बुने। दोबारा से हम अपने बीच वाला जो हमारा सीधा फंदा है, इसमें से सात फंदे बनाएँगे। एक धागा आगे, दो और एक ये तीन, फिर से धागा आगे, एक ऐसे फंदा बनेगा और एक हमारा सीधा पाँच। एक बार और ऐसे ही करेंगे तो हमारे ये सात फंदे यहाँ पर बन गए हैं। दोबारा से हम यहीं से सिलाई को वापसी करेंगे तो इन फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। सात फंदों को एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक ये सात। यहीं से सिलाई को वापसी करेंगे। दोबारा से हम अपने इन फंदों को ऐसे ही सिलाई पे उतार लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक ये सात। धागे को पीछे की साइड से ऐसे हम आगे लेकर आएँगे सिलाई पे और इस धागे के ऊपर से हम अपने ये सात फंदे उतार देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक ये सात। तो देखिए यहाँ पर भी हमने एक फंदा बनाया, उसके ऊपर से हमने सात फंदे उतार दिए। तो ये हमारा यहाँ पर बबल्स बन गया है। दोबारा से हम छः फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक ये छः छः फंदे बुने। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स हम अपनी ये पूरी सिलाई बना लेंगे। तो हम अपनी ये सिलाई बना लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अपनी ये सिलाई पूरी कंप्लीट कर ली है। जैसे हमने स्टार्टिंग में अपना यहाँ पर पैटर्न बनाया था, उसी तरीके से पूरी सिलाई में पैटर्न बनाया है। तो इस सिलाई के बाद अब हम इसकी उल्टी साइड है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसकी उल्टी साइड है। उल्टी साइड से हम पहले अपने दो फंदे उल्टे बनाएँगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, चार फंदे सीधे बनाए, धागा आगे, बीच के तेरह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। फिर से धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। तो चार फंदे सीधे, तेरह उल्टे, चार सीधे, इसी तरीके से पूरी सिलाई निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने अपनी ये सिलाई पूरी निकाल ली है। इस सिलाई को निकालने के बाद देखिए हमारा एक डिब्बी का पैटर्न यहाँ पर पूरा हो चुका है। अब जैसे हमने अपना ये पैटर्न बनाया, इसी तरीके से हम आगे भी रिपीट करेंगे। तो जो हमने अपनी थर्ड सिलाई से लेकर फोर्टीन सिलाई तक जो पैटर्न बनाया है, थर्ड से फोर्टीन तक, वही पैटर्न हम आगे रिपीट करते हुए इसमें अपना ये पैटर्न बनाएंगे।
तो फ्रेंड्स हम सीधी साइड है, सीधी साइड से जैसे हमने अपनी ये तीसरी सिलाई इसमें निकाली थी, यहाँ से हम वैसे ही अपनी ये डिब्बी दोबारा से स्टार्ट करेंगे। तो हमारी ये पंद्रहवीं सिलाई है, लेकिन पैटर्न की जैसे हमने तीसरी सिलाई बनाई थी वैसे ही बनाएंगे। तो मैं आपको दोबारा से ये पैटर्न स्टार्ट करके बताती हूँ। सबसे पहले देखिए हम दो फंदे अपने सीधे बनाएंगे, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, चार फंदे उल्टे बनाए, धागा हम पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा हम सिलाई पर इस तरीके से लपेट लेंगे, ये हमारा जाली का फंदा बन जाएगा। और इधर से देखिए जो हमारे छह फंदे सीधे हैं, इसमें से हम पहला फंदा अपना यहाँ पर ऐसे पलट लेंगे। पलटने के बाद यहाँ पर हम दो फंदे लेंगे, पीछे की साइड से दो फंदों का एक कर देंगे, धागा आगे करेंगे, चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन चार, चार फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे। अब जो हमारे बीच वाला फंदा है जिस पे हमने बबल्स बनाया है, इसको हम सीधा ही बुनेंगे, धागा आगे। इधर से छह फंदे सीधे हैं, इसमें से दोबारा हम चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन और एक ये चार, चार फंदे बुने, धागा पीछे। दो फंदे सीधे हैं, दोनों दो फंदों को हम इस तरीके से आगे की साइड से लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे। अब हम यहाँ पर दोबारा से एक जाली बनाएंगे, तो धागा आगे लेकर आएंगे, एक धागा हम सिलाई पर इस तरीके से लपेट देंगे। जो फंदा हमने यहाँ पर घटाया है वो हमारा जाली से यहाँ पर बढ़ जाएगा। तो इससे आगे हमारे चार फंदे उल्टे हैं, इन्हें हम उल्टा बुनेंगे, एक दो तीन चार। तो फ्रेंड्स जैसे ये पैटर्न बनाए इसी तरीके से पूरी सिलाई बनाएंगे और थर्ड सिलाई से लेकर फोर्टीन सिलाई तक जो पैटर्न हमने बनाया वही रिपीट करते हुए आगे हम अपने इस पैटर्न की, इस स्वेटर की लंबाई हम बैक पीस की बना लेंगे। तो हम अपनी इसकी लंबाई ये बना लेते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अपना पैटर्न रिपीट करते हुए पीस की लंबाई हमने बना ली है। इसकी यहाँ तक की लंबाई में हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक ये सात, सात डिब्बी हमने इसमें ये बनाई है। यहाँ से लेकर हमारी यहाँ तक टोटल इसमें 86 सिलाइयाँ हमने टोटल अभी तक निकाली है। तो इतना बनाने के बाद फ्रेंड्स अब हम इसमें आगे बनाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ तक बनाने के बाद अब हम इसमें आगे बनाएंगे। तो आगे हम इसमें अपना दूसरा पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो इसमें हमारी नीचे से लेकर स्टार्टिंग से लेकर यहाँ तक की 86 सिलाइयाँ निकली हैं। तो अब हम इसमें 87 सिलाई पर हैं। तो इसमें देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर दो फंदे अपने सीधे ही बुनेंगे, एक और एक ये दो, दो फंदे सीधे बुने, धागा आगे करेंगे। जो हमारे ये चार फंदे हैं इन्हें हम उल्टा ही बुनेंगे, एक, दो, तीन और एक ये चार, चार फंदे हमने उल्टे बुने, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए जो हमारे ये तेरह फंदे हैं, जो हमारे ये पैटर्न वाले तेरह फंदे हैं, इन पर हम एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बनाएंगे। जो हमारा पहला फंदा है इसे हम सीधा बुनेंगे, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, फिर एक उल्टा, फिर से एक सीधा, फिर एक उल्टा, फिर से, फिर एक सीधा, एक उल्टा और एक लास्ट का हमारा ये सीधा। तो देखिए जो हमारे तेरह फंदे हैं ये पैटर्न के, तेरह फंदों पर हमने एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा करते हुए तेरह फंदे अपने ये बनाए हैं। फिर से धागा आगे करेंगे, बीच वाले जो हमारे चार फंदे हैं इन्हें हम उल्टा ही बुनेंगे, एक, दो, तीन और एक ये चार, चार फंदे बुने। फिर से धागा पीछे करेंगे, तेरह फंदे हमारे डिब्बी वाले हैं, इन पर फिर से हम एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बनाएंगे। एक फंदा सीधा बनाया, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, फिर से एक फंदा सीधा, फिर से एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर से एक फंदा उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा और एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रेंड्स, जिस तरीके से हमने ये बनाया इसी तरीके से पूरी सिलाई निकाल लेंगे। जो चार फंदे हमारे उल्टे हैं इन्हें हम उल्टा ही रखेंगे। स्टार्टिंग के दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे। जो हमारे तेरह फंदे हैं, तेरह फंदों पर भी हम अपना ये पैटर्न डालेंगे, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा। तो इसी तरीके से बनाते हुए पूरी सिलाई हम अपनी ये निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये सिलाई हमने अपनी रिपीट करते हुए पूरी बना ली है। इसमें भी हमने लास्ट में चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे बनाए हैं जैसे स्टार्टिंग में बनाए थे। तो इस सिलाई को बनाने के बाद अब हम इसकी उल्टी साइड है। तो फ्रेंड्स, उल्टी साइड है। उल्टी साइड से पहले हम अपने दो फंदे उल्टे ही बनाएंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन और एक ये चार, चार फंदे सीधे बनाए, धागा आगे करेंगे। अब देखिए जो हमारे ये तेरह फंदे हैं, जो हमने इधर से एक सीधा एक उल्टा बनाया है, इसको भी हम ऐसे बनाएंगे। जो हमने इधर से सीधा बनाया है इसे हम उल्टा बुन देंगे, धागा पीछे, जो इधर से उल्टा बनाया इसे सीधा, फिर एक उल्टा, फिर एक सीधा। जो फंदा हमने सीधी साइड से सीधा बुना है उसे उल्टी साइड से उल्टा बुनेंगे और जो उल्टा बुना है उसे सीधा बुनेंगे। तो देखिए इस तरीके से बनाते हुए ये हम अपने तेरह फंदे बना लेंगे। सीधा फंदा दिखाई देगा सीधा बुनेंगे, उल्टा दिखाई देगा उल्टा बुनेंगे। तो देखिए हमने अपने ये तेरह फंदे बुन लिए। इसके बाद धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, चार फंदे हमने सीधे बुने। फिर से हम देखिए जैसे हमने अपना ये पैटर्न यहाँ पर बनाया वैसे ही बनाएंगे। ये हमें उल्टा फंदा दिखाई दे रहा है, इधर से हमने इसको सीधा बुना था तो इसे हम उल्टा बुन देंगे, धागा पीछे, जो इधर से उल्टा बुना है इसे सीधा, फिर एक उल्टा, फिर एक सीधा, फिर से एक उल्टा, फिर एक सीधा, फिर एक उल्टा, फिर एक सीधा। तो ये हमने अपने तेरह फंदे बना लिए हैं। तो इसी तरीके से बनाते हुए फ्रेंड्स ये सिलाई भी हम अपनी कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स ये सिलाई हमने अपनी रिपीट करते हुए पूरी कंप्लीट कर ली है। तो अब हम इसकी सीधी साइड है। तो फ्रेंड्स हम दोबारा से सीधी साइड है, सीधी साइड से फिर से हम अपना पैटर्न वैसे ही बनाएंगे। दो फंदे सीधे, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, तो देखिए चार फंदे उल्टे बनाए, धागा पीछे, फिर से एक फंदा सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, फिर एक उल्टा, फिर से एक सीधा और फिर से एक उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा और एक ये सीधा। तेरह फंदों पर हमने अपना बनाया, एक सीधा एक उल्टा, धागा आगे, बीच के चार फंदे हमारे ये उल्टे ही बनेंगे। तो इसी तरीके से हम अपनी ये सिलाई भी कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स जैसे हमने अपनी 87, 88 सिलाई निकाली है, दोनों सिलाई के जैसे ये आगे बनाते हुए हम अपना इसकी लंबाई पूरी करेंगे। बिल्कुल सेम ऐसे ही बनाएंगे जैसे 87 सिलाई सीधी तरफ से और 88 सिलाई उल्टी तरफ से बनाई है। तो ऐसे ही बनाते हुए हम अपनी इसकी लंबाई पीस की पूरी कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने बैक पीस की लंबाई ऊपर अपना ये वाला पैटर्न बनाते हुए कंप्लीट कर ली है। तो हमारी लंबाई बनकर इसकी तैयार है। तो अब तक हमने इसमें जो भी बनाया, नीचे से यहाँ तक जितना भी बनाया है, इसमें हमने टोटल रो बनाई है। पहले हमने दो सिलाई में जो फंदे डालकर दो सिलाई हमने सीधी सीधी निकाली। उसके बाद 84 सिलाइयाँ हमने अपनी ये जो हमने सेवन डिब्बी डाली है, इसमें हमारी 84 सिलाइयाँ निकली हैं। 84 सिलाई के बाद हमारी 48 सिलाइयाँ हमने ऊपर अपना ये वाला पैटर्न बनाते हुए निकाली है, जिससे हमारी इसकी लंबाई पूरी हो गई है। तो इसमें हमारी 48 सिलाइयाँ निकली हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ तक की हमारी जितनी लंबाई हुई है तो वो देखिए हमारी यहाँ तक की 16 इंच लंबाई हमारी यहाँ तक की हो गई है, 16 इंच लंबाई। तो फ्रेंड्स हमारा ये पीस बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इससे अगली वीडियो में अपनी मोढे की कटाई और मोढा बनाएंगे।